आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हलो गाईज हमारे पास यहां पर question दे रखा इसमें हमसे बोला गया है कि if f mod of x square plus 6 upon 5x is greater than equal to 1 then x belongs to तो हमें x की value बुची गया है तो चले देखते हैं इसका solution solution हमारे पास क्या given है mod of x square plus 6 upon 5x is greater than equal to 1 यह देखे रखा है तो हम mod को सब्डेट कर सकते हैं नहीं हो जाएगा mod of x square plus 6 upon mod of 5x is greater than equal to 1 अब 5 भी हमारे constant देखे भी mod से बारा जाएगा तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ mod of x square plus 6 upon 5 mod x is greater than equal to 1 अब हमें क्या पता है कि x square plus 6 तो हमेशा एक positive quantity होगी always positive तो मैं इसको हमेशा ऐसी लिख सकता हूँ direct ही खुल दू यह हो जाएगा x square plus 6 upon 5 mod x greater than equal to 1 अब हमारे पास एक mod बचा है तो इसके लिए हम cases बना लेते हैं तो case 1 हो जाएगा हमारा कि जब mod negative से खुलेगा कब जब x less than 0 होगा तो mod x negative तो हम इसको open कर देते हैं यहाँ जाएगा x square plus 6 upon 5x minus 1 यहाँ पे आजाएगा greater than equal to 1 तो मैं क्या करता हूँ इसको उस तरफ ले जाता हूँ इन equality के तो यह हो जाएगा मेरा 1 minus 1 plus x square plus 6 upon 5x greater than less than equal to 0 ठीक है तो यह हमारा पास आजाएगा अब तो यहाँ पेल्सियम लेते हैं तो यह जाएगा x square plus 5x plus 6 upon 5x is less than equal to 0 तो अगर इनको हम यह लिखेंगे तो इसको इनकोड़िक को solve करेंगे तो इसके roots निकालते हैं तो x square plus यह कितना हो जाएगा मेरा 3x plus 2x तो यह हो जाएगा 3x plus 2x plus 6 is less than equal to 0 upon 5x यह वही है बस 5x को split कर दिया मैंने तो यहाँ से x common निकालूंगा तो यह हो जाएगा x plus 3 plus यहाँ से 2 common निकालो तो x plus 3 upon 5x is less than equal to 0 तो यहाँ पे आजाएगा x plus 2 and यहाँ से आएगा x plus 3 upon 5x less than equal to 0 तो हमारे पास यह एक solution आ रहा है तो इसको अगर हम number line पे plot करेंगे तो हमारे पास value जाएगी minus 3 minus 2 and 0 तो यह हो जाएगा plus minus plus minus sign change करेगा यह value तो यह हो जाएगा तो अब यहाँ पे दे रहा है मैं less than equal to 0 मतलब हम लेंगे negative values तो यह फिर यह और फिर यह तो हमारा 5x 25 मतलब x बराबर 0 included नहीं आएगा तो 0 पर आएगा open बाकि 2 पर included और minus 3 पर भी included तो यह हो जाएगा हमारा minus infinity से minus 3 union minus 2 से 0 और यह हमारा था x less than 0 के लिए तो यह answer हमारा इसके साथ अगर हम intersection लेंगे तो यह हमारा यही आजाएगा तो यह तो हमारा एक part हो गया अब case 2 देखते हैं तो case 2 when x is greater than 0 तो mod हमारा positive से खुलेगा तो मारे पास क्या x square plus 6 upon 5x is greater than equal to 1 यह acid इस खुल जाएगा तो यह मारे पास क्या आएगा x square plus 6 upon 5x minus 1 greater than equal to 0 तो यह हो जाएगा x square plus 6 minus 5x upon 5x is greater than equal to 0 तो यह quadratic है इसको मैं इसके roots find करता हूँ तो यह क्या हो जाएगा x square minus 5x plus 6 upon 5x is greater than equal to 0 तो अगर minus 5x को मैं split करूँगा तो यह हो जाएगा x square minus 3x minus 2x plus 6 upon 5x greater than equal to 0 तो अगर यहां से x common निकाल हो जाएगा x minus 3 और यहां से minus 2 तो यहां हो जाएगा x minus 3 upon 5x is greater than equal to 0 तो यहां पर आएगा x minus 2 और यहां जाएगा x minus 3 upon 5x greater than equal to 0 तो अब number line पर plot कर लेते हैं से तो यहां पर आएगा 0 2 और 3 तो यह हो जाएगा plus minus plus minus सारी even power है x बराबर 0 included नहीं होगा तो यहां open हो जाएगा क्योंकि यह नीचे है denominator वाद इंक्लूड करेंगे तो x बराबर अब हमें क्या चीए greater than equal to 0 तो मतलब positive वाले तो यह हो जाएगा हमारा यह और यह तो यहां से हमारा solution जो आएगा वो आजाएगा 0 से 2 union 3 से infinity और यह था हमारा x greater than 0 के लिए तो इसका हमें लेना है intersection तो यह हमारा set पूरा आएगा तो यह 0 से 2 union 3 से infinity हो जाएगा और यहां पे था minus infinity से minus 3 अब इन तीनों का union कर लेंगे तो मारा answer आजाएगा minus infinity से minus 3 3 minus 3 included union minus 2 से 0 minus 3 included है minus 2 से 0 minus 2 से 0 union 0 से 2 2 included है और 3 भी union 3 से infinity तो अगर हम options में चेक करें तो हमारा क्या होएगा option number C तो option number 3 is the correct answer for this question thank you guys for watching this video hope you like the solution classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भर होसा आज ही डाउनलोड के डाउटने टाप या whatsapp कीजे अपने डाउट आउट्स आट 400 400 चार्स उपर